पांचवें चरण के लिए चौदह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में डाले जा रहे हैं वोट।दो करोड़ पचास लाख पैंसठ हजार मतदाता करेंगे एक सौ बयासी प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला। नौ बजे तक प्रदेश में नौ दशमलव सात छह प्रतिशत हुआ मतदान। पांचवें चरण में देश की कई हाई प्रोफाइल सीटें हैं शामिल। लखनऊ में राजनाथ सिंह, अमेठी में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और स्मृति ईरानी तो रायबरेली में यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी आजमा रहे हैं अपना भाग्य। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ओडिशा में कर रहे हैं तूफान प्रभावित क्षेत्रों का दौरा। प्रधानमंत्री ने प्रभावित क्षेत्रों का किया हवाई सर्वेक्षण, साथ ही राज्य के अधिकारियों के साथ भी करेंगे बैठक। और अमरोहा में एक निजी चीनी मिल की बगास प्लांट में लगी भीषण आग। आधा दर्जन से अधिक दमकल की गाड़ियों ने छह घंटे से अधिक की मशक्कत के बाद आग पर पाया काबू। करोड़ों की संपत्ति स्वाहा। नमस्कार, मैं हूँ अर्चना सतीश। अब समाचार विस्तार से। पांचवें चरण का मतदान प्रदेश में जारी है। इस चरण में चौदह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में मत डाले जा रहे हैं। इस चरण में कई महत्वपूर्ण राजनीतिक शख्सियत अपना भाग्य आजमा रहे हैं। लखनऊ में केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह, अमेठी में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी, रायबरेली से यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी चुनाव मैदान में हैं। इसके अलावा धौरहरा से पूर्व केंद्रीय मंत्री जितिन प्रसाद चुनाव लड़ रहे हैं तो फतेहपुर से केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति अपना भाग्य आजमा रही हैं। प्रदेश में नौ बजे तक नौ दशमलव सात छह प्रतिशत मतदान हुआ। लखनऊ में आज मतदान हो रहा है। वैसे तो मतदान सुबह सात बजे से शुरू हुआ है, लेकिन लखनऊ के मतदाताओं का उत्साह देखने को मिल रहा है। सुबह छह बजे से ही मतदाता लंबी लंबी कतारों में अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए अपनी बारी का इंतजार करते हुए नजर आए। कई बूथ को आदर्श बूथ भी बनाया गया है, जहां सेल्फी पॉइंट के साथ साथ चाय नाश्ते की भी व्यवस्था की गई है। लोग मतदान करके सेल्फी पॉइंट पर सेल्फी लेते दिख रहे हैं। इस बार मतदान को लोग महापर्व के रूप में ले रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने अपना वोट लखनऊ के स्कॉलर होम स्कूल में सुबह सात बजे डाला। लखनऊ में नौ बजे तक आठ दशमलव सात आठ प्रतिशत मतदान हुआ। और अब आइए चलते हैं अपने प्रतिनिधि उमाशंकर दुबे के पास, जो इस समय लखनऊ में हैं, और उनसे जानते हैं क्या है लखनऊ में मतदान का हाल। उमाशंकर जी।
लखनऊ केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह का संसदीय क्षेत्र है और इस क्षेत्र में उनको चुनौती दे रहे हैं कांग्रेस के आचार्य प्रमोद कृष्णम और गठबंधन की प्रत्याशी पूनम सिन्हा। उमाशंकर जी, हमें बताएँ कि लखनऊ में आज जो मतदान हो रहा है उसमें क्या मुद्दे हैं और राजनाथ सिंह जी को कौन प्रत्याशी कड़ी चुनौती देता नजर आ रहा है?
अर्चना देखिए, जो लखनऊ का मतदान का प्रतिशत है वह निश्चित तौर पर संतोषजनक कह सकते हैं। उसमें खास ऐसे कुछ एरिया हैं, गोमती नगर का इलाका, वहां पर एक मखदूमपुर आदर्श मतदान सेंटर बनाया गया है, कुछ और सेंटर बनाए गए हैं इस तरह से आदर्श। लेकिन इसमें खासा उत्साह लोगों में मतदाताओं में देखने को मिल रहा है। सुबह से इसको महापर्व के रूप में मनाया जा रहा है। और लखनऊ के दो लोकसभा हैं, एक लखनऊ और एक मोहनलालगंज। तो दोनों सीटों पर जिस तरीके से लोगों में उत्साह है मतदान को लेकर के, सेल्फी पॉइंट्स बनाए गए हैं। और खास बात इस बात रही है कि सुबह छह बजे से लंबी लंबी लाइनें देखने को मिली अर्चना, तो इससे कहीं न कहीं लोगों में मतदान के प्रति उत्साह बढ़ा है, लोगों में जिस तरीके से मतदाता बढ़े हैं।
उमाशंकर जी, लखनऊ प्रदेश की वीआईपी सीट है, इसमें बहुत सारे अति महत्वपूर्ण व्यक्ति रहते हैं। अभी तक किन महत्वपूर्ण लोगों ने अपना मतदान किया है?
देखिए, यहाँ पर डीजीपी से लेकर जिलाधिकारी से लेकर के मेयर से लेकर के और खुद राजनीति के तमाम ऐसे वीवीआईपी लोग हैं जिन लोगों ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल सुबह सुबह ही कर दिया। और लगभग नौ बजे तक जो मतदान का प्रतिशत है वो लगभग नौ प्रतिशत के आसपास रहा है। लेकिन इस समय जिस बूथ पर मैं मौजूद हूँ, आश्चर्यजनक यहाँ का मतदान प्रतिशत है लगभग बीस प्रतिशत। तो कहने का मतलब है कि सुबह नौ बजे तक यदि बीस प्रतिशत मतदान किसी बूथ पर हो जाता है, इसको जिला प्रशासन ने एक आदर्श बूथ बनाया है, तो यह अपने में एक ऐतिहासिक है।
बहुत बहुत धन्यवाद उमाशंकर जी, आपसे आगे भी जानकारी लेते रहेंगे। और अब बढ़ते हैं अगले समाचार की ओर। लखनऊ के मोहनलालगंज क्षेत्र में सुबह सात बजे से ही मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की भारी भीड़ देखने को मिली। मलिहाबाद के तहसीलदार निखिल शुक्ला ने बताया कि निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार वोट डालने वाली महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए पिंक बूथ पर मेहंदी, शिशु सदन, सेल्फी पॉइंट, शरबत और गर्मी से बचने के लिए आम के पने की भी सुविधा दी गई है। दस आदर्श मतदान केंद्र बनाए गए हैं।
देखिए, ये हमारा जो है आ, महिलाओं पे केंद्रित पिंक वोटिंग वो है मतदान केंद्र है माननीय निर्वाचन आयोग के निर्देश के क्रम में। और यहाँ पे हमने एक तो हमारे जो पिंक बूथ की जितनी भी आ, वो हैं निर्वाचन अधिकारी हैं, चाहे वो पीओ फर्स्ट पीओ सेकंड, पूरी टीम जो है वो महिला ही हैं। दूसरा, यहाँ पे हमने जो उनके जो महिलाएं आएंगी, अगर उनके साथ छोटे बच्चे हैं तो उनके बच्चों के रहने के आ, उस दौरान जिस दौरान वो वोट डालती हैं उनके खेलने वगैरह के लिए क्रेच क्रेच रखा है शिशु सदन। उसके अलावा हमने जो है जो भी महिलाएं अपने वोट कास्ट करके आएंगी और अपनी उंगली का निशान दिखाएंगी, उनको निःशुल्क मेहंदी लगवाने की व्यवस्था की है।
और अब बात करते हैं बाराबंकी की। बाराबंकी में आज सुबह सात बजे से मतदान शुरू हो गया। पोलिंग बूथों पर जागरूक मतदाताओं की लंबी लंबी लाइन लगी हुई है। प्रदेश की राजधानी लखनऊ से सटे जनपद बाराबंकी में सत्रहवीं लोकसभा गठन को लेकर इस बार त्रिकोणीय मुकाबला होता दिख रहा है। इस चुनावी बयार में जहाँ सपा बसपा गठबंधन अपनी जीत का दावा कर रही है, वहीं कांग्रेस और भाजपा भी चुनावी धरातल पर अपने अपने जीत के दावे ठोकती नजर आ रहे हैं। जनपद में दो हज़ार छह सौ छप्पन पोलिंग बूथ बनाए गए हैं, 20 जोनल मजिस्ट्रेट, 180 सेक्टर मजिस्ट्रेट बनाए गए हैं। वहीं 10,624 मतदान कर्मी इलेक्शन ड्यूटी में तैनात हैं। बाईस लाख सोलह हजार एक सौ बहत्तर मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। वहीं युवा मतदाताओं की भूमिका भी इस बार के चुनाव में बेहद अहम होगी। बाराबंकी में 9 बजे तक नौ दशमलव आठ चार प्रतिशत मतदान हुआ। रायबरेली में सुबह सात बजे से मतदान शुरू हो गया। इसको लेकर लोगों में काफी उत्साह है। सुबह सात बजे से ही लोग लंबी लंबी कतारों में लगकर अपना मत देने के लिए मतदान केंद्रों में आ गए। रायबरेली संसदीय निर्वाचन क्षेत्र में वर्तमान समय में कुल पुरुष आठ लाख इक्यानबे हजार नौ सौ अठहत्तर, महिलाएँ आठ लाख पांच हजार आठ सौ चौहत्तर, अन्य कुल पचास मतदाता। इस तरह से सोलह लाख सत्तानबे हजार नौ सौ दो मतदाता हैं। इस प्रकार सैंतीस अमेठी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र एक सौ इक्यासी सलोन विधानसभा में वर्तमान समय में कुल पुरुष अठारह लाख दो हजार पाँच सौ इकतालीस, महिला सोलह लाख तीन हजार सात सौ छियालीस एवं अन्य आठ, कुल मतदाता चौंतीस लाख छह हजार दो सौ पंचानबे हैं। जनपद में वर्तमान समय में कुल दो हजार दो सौ छप्पन मतदेय स्थल तथा एक हजार चार सौ बावन मतदान केंद्र, 19 जोन, एक सौ अड़सठ सेक्टर हैं।
बहुत बढ़िया अनुभव रहा और बस ये चाहते हैं कि देश का भला हो और मजबूत सरकार बने।
क्रिटिकल बूथ दो सौ उनचास तथा वल्नरेबल बूथ चौवालीस है, जहां मतदान के दिन विशेष सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। 220 बूथ वेबकास्टिंग, सैंतीस स्टेटिक मजिस्ट्रेट तथा चौरानबे पर्दा नशीन बूथ हैं। जनपद में छह सखी बूथ तथा छह मॉडल बूथ बनाए गए हैं। रायबरेली में 9 बजे तक नौ दशमलव नौ पांच प्रतिशत मतदान हुआ।
करना चाहिए, सभी लोगों को करना चाहिए और निश्चित तौर पर करना चाहिए, एक अच्छी सरकार बनाने के लिए करना चाहिए।
ये महान पर्व है हमारे लिए अपने अधिकार का मताधिकार का प्रयोग करने के लिए। मेरी अपील है कि सभी को अपना मतदान करना चाहिए और सुदृढ़ सरकार बनाने में अपना योगदान दें।
और अब आइए चलते हैं अपने संवाददाता रामेंद्र सिंह के पास, जो रायबरेली में इस समय हैं, और उनसे जानते हैं कि इस समय रायबरेली में क्या है मतदान का हाल। रामेंद्र,
अर्चना रायबरेली ऐसी लोकसभा
जैसा कि हम जानते हैं कि रायबरेली भी देश की हाई प्रोफाइल सीट में आती है और अमेठी से सटी हुई है। यहाँ चुनाव यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी और अभी हाल तक उनके करीबी रहे एमएलसी दिनेश प्रताप सिंह के बीच है, जो भाजपा से अब प्रत्याशी हैं। इस चुनाव को आप किस रूप में देख रहे हैं?
अर्चना, रायबरेली लोकसभा क्षेत्र ऐसा क्षेत्र है जिस पर पूरे देश की निगाहें लगी हैं, क्योंकि गांधी परिवार का कभी फिरोज गांधी, उसके बाद इंदिरा गांधी, उसके बाद अरुण नेहरू, कैप्टन सतीश शर्मा और सोनिया गांधी चुनाव लड़ती है वहाँ से। दो तीन चुनाव को छोड़ दिया जाए तो मोस्टली कांग्रेस के पास ही ये सीट रही है। राजनारायण जी ने इंदिरा जी को हराया था, उसके बाद अशोक सिंह जो स्थानीय सांसद थे उन्होंने कभी कांग्रेस को पटकनी दी, उस समय कांग्रेस बुरे दौर से गुजर रही थी। जब से सोनिया गांधी आई लगातार ये सीट उनके पास है। इस बार भारतीय जनता पार्टी से उन्हीं के साथ रहे एमएलसी दिनेश प्रताप सिंह चुनाव लड़ रहे हैं। ज़ाहिर है कि स्थानीय प्रत्याशी हैं, एमएलसी खुद हैं, उनका भाई जिला पंचायत अध्यक्ष है, उनका एक भाई विधायक है, तो राजनीतिक रूप से मज़बूत स्थिति है, तो चुनाव आमने सामने खड़ा है। लेकिन जो चुनाव की बात की जाए, वोट निकल रहा है, लोग वोट डालने निकल रहे हैं, लोगों को विकास की अपेक्षाएँ, एक तरफ़ जहाँ भाजपा से मोदी जी से अपेक्षाएँ हैं कि बड़ी जो योजनाएँ थी चालू की गई थी वो शुरू है और उन पर काम हो रहा है, वही सोनिया गांधी से, तो वोट इस कारण से ठीक निकल के आ रहा है और वोट प्रतिशत बढ़ेगा। जालौन विधानसभा जो अमेठी लोकसभा का हिस्सा वो भी रायबरेली जनपद में आता है, तो कुल मिला के शांति से मतदान चल रहा है। एक दो जगह ईवीएम मशीन को छोड़ करके बाकी सारा कुछ ठीक है, शांति से चुनाव हो रहा है और ये अपेक्षा है कि मतदान बेहतर होगा यहाँ। अर्चना।
रामेंद्र, रायबरेली के इस चुनाव में इस बार सोनिया गांधी बहुत सक्रिय नहीं है, इसका वहाँ क्या असर देखा जा रहा है? और एक बात और हम जानना चाहेंगे कि वो कौन से मुद्दे हैं जिन पर रायबरेली की जनता अपना मतदान कर रही है।
देखिए, जो काम लगातार शुरू है उसको लेकर के भाजपा ये बात कर रही है कि प्रोजेक्ट भले ही कांग्रेस ने शुरू किया हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने किसी प्रोजेक्ट को नहीं रोका। वहीं गांधी परिवार अपने रिश्तों की बात कर रहा है। जो इस तरीके से देखा जाए तो दोनों लोग जनता तक पहुँच बना रहे हैं और बेसिकली मुद्दा यह है, विकास का मुद्दा है। रायबरेली चाहती है कि वहां का विकास हो और वहां की जो सड़कें हैं वो बेहतर हुई, वहां के तमाम काम बेहतर हुए, तो वो चाहते हैं कि ये कंटिन्यू होता रहे और विकास आगे बढ़ता रहे। लोगों को तमाम जरूरतें हैं, तमाम अभी अपेक्षाएं हैं रायबरेली को। तो बेसिकली जो सब जगह के मुद्दे हैं वही रायबरेली का मुद्दा है कि विकास हो वहाँ, वहाँ के लोगों को शिक्षा, चिकित्सा, सड़क, बुनियादी सुविधाएँ मिले, वहीं और भी सुविधाएँ मिले, क्योंकि लखनऊ के आसपास का जनपद है तो बेहतर सुविधा उनको मिले, इसके लिए रायबरेली वोट करेगा आज। अर्चना।
रामेंद्र, ये अभी मैंने आपसे पूछा था कि इस बार सोनिया गांधी बहुत ज्यादा सक्रिय नहीं रही, इसका क्या असर आप देखते हैं?
सोनिया सोनिया गांधी का स्वास्थ्य गड़बड़ है और लगातार वो जब जब दौरों पे आती हैं तो उनको दिक्कत होती है। लेकिन तो देख लीजिए कि सोनिया गांधी भले ही ना सक्रिय रही हो, लेकिन पूरे तरीके से छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं, हार्दिक पटेल हैं, कभी इस तरीके से लोकल नेता नहीं आए हैं। सोनिया गांधी के संसदीय क्षेत्र सोनिया गांधी के नाम पर वोट पड़ता रहा, लेकिन इस बार कांग्रेस ने पूरी ताकत झोंकी है। दिल्ली से लेकर के जो स्थानीय नेता हैं, जो भी प्रदेश के विधानसभाओं में है, जो मुख्यमंत्री हैं उनके, उन लोगों ने डेरा डाल रखा था। तो ज़ाहिर है सोनिया गांधी ने भले ही ताकत न लगे, लेकिन रिश्तों की बात करके और अपने नेताओं को वहां झोंक करके रायबरेली के चुनाव को मजबूत किया है। अर्चना।
बहुत बहुत शुक्रिया रामेंद्र, आपसे आगे भी जानकारी लेते रहेंगे। और अब चलते हैं बहराइच और कैसरगंज। बहराइच एवं कैसरगंज लोकसभा क्षेत्रों में सुबह से मतदान शुरू हुआ। सामान्य लोकसभा बहराइच एवं आंशिक क्षेत्र कैसरगंज में सुबह से ही जागरूक मतदाता अपने मत डालने के लिए कतारों में लग गए। बहराइच में मतदाताओं में भारी उत्साह देखा जा रहा है। मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करने को आतुर दिखे, जो सुबह छह बजे से ही कतारों में लग गए। बहराइच में नौ बजे तक दस दशमलव दो शून्य प्रतिशत मतदान हुआ, वहीं कैसरगंज में नौ दशमलव चार शून्य प्रतिशत मतदान हुआ। और अब बात करते हैं गोंडा की। गोंडा लोकसभा सीट के लिए मतदान शुरू हो चुका है। काफी संख्या में लोग वोट डालने पहुँच चुके हैं। यहाँ वृद्ध युवा महिलाओं में काफी उत्साह दिख रहा है। महिलाओं ने इस बाबत कहा कि पहले मतदान करेंगे, फिर जलपान करेंगे। वहीं कुछ लोगों ने कहा कि उनकी प्राथमिकता विकास है। जो नेता सबको सहज होगा, जनता के बीच में रहेगा, उसी को वोट देंगे। लोगों का कहना है कि इस बार विकास के साथ साथ स्थानीय मुद्दे हावी रहेंगे। इस दौरान सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। गोंडा लोकसभा के दो बूथों पर 1774 मुख्य आरक्षी, 7435 आरक्षी, 12370 होमगार्ड, अर्धसैनिक बलों की 42 कंपनियाँ तैयार हैं। इस बार इस लोकसभा सीट से सत्रह लाख चौवन हजार चार सौ अठहत्तर मतदाता पार्टी प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला करेंगे। इस बार की लड़ाई में मुख्य रूप से भाजपा से कीर्तिवर्धन सिंह, सपा बसपा गठबंधन से पंडित सिंह, तो वहीं कांग्रेस अपना दल गठबंधन से कृष्णा पटेल में कांटे की टक्कर रहेगी। मतदान कराने के लिए प्रशासन पूरी तरह मुस्तैद है। अमेठी लोकसभा क्षेत्र से कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी सहित कुल 27 प्रत्याशी मैदान में हैं। अमेठी लोकसभा में कुल सत्रह लाख इकतालीस हजार चौंतीस मतदाता हैं, जो कि आज इन प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला करने के लिए मतदान स्थल पर पहुंचकर प्रत्याशियों के भाग्य को ईवीएम में कैद करेंगे। सत्रह हजार मतदाता पहली बार अमेठी संसदीय क्षेत्र में मतदान करेंगे। अमेठी जिले को चार सुपर जोनों में बांटा गया है। जनपद में कुल 201 संवेदनशील बूथ हैं। इकसठ बूथों पर वेबकास्टिंग होगी। 201 बूथों पर डिजिटल कैमरे लगाए गए हैं। साथ ही चप्पे चप्पे पर पुलिस प्रशासन की नजर है। इसके साथ विकलांग मतदाताओं की सहूलियत के लिए व्हीलचेयर और नेत्रहीन मतदाताओं के लिए लेजर लेंस की भी व्यवस्था की गई है। रायबरेली में 9 बजे तक आठ दशमलव सत्रह प्रतिशत मतदान हुआ।
सर हमें विकास चाहिए और जो हमारे क्षेत्र में विकास करेगा हम उसी को वोट दिए हैं।
सर देश का विकास चाहिए और क्या मुद्दे हैं। विकास हो तभी पब्लिक जो है संतुष्ट रहेगी।
और अब आइए चलते हैं अपने संवाददाता अजुग पांडे के पास, जो इस समय अमेठी में हैं, और उनसे जानते हैं क्या है अमेठी में इस वक्त मतदान का हाल। अजुग।
अमेठी देश के सर्वाधिक हाई प्रोफाइल सीट में आती है, जहां कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के बीच दिलचस्प मुकाबला देखा जा रहा है। मतदाताओं में इन दोनों के बीच चुनावी जंग को आप किस रूप में देख रहे हैं और मतदाता भी किस रूप में देख रहे हैं?
बिल्कुल, यहाँ पर जो चुनाव है पहले अमेठी कांग्रेस के गढ़ के रूप में मानी जाती थी और अमेठी हमेशा यहाँ पर कांग्रेस से ही जब गांधी परिवार से कोई भी खड़ा हुआ है तब उसे हार का सामना नहीं करना पड़ा। लेकिन इस बार पिछली बार चुनाव हारने के बाद स्मृति ईरानी की जो सक्रियता रही है, बार बार अमेठी में आना जाना, इससे इतना प्रभावित हो चुका है क्योंकि जो वोट है वो काफी बीजेपी या स्मृति ईरानी के जो पक्ष में काफी ज्यादा नजर आ रहा है। इसलिए इस बार जो मुकाबला है यहाँ काफी रोमांचक भरा देखने को मिल रहा है। जी।
बहुत बहुत धन्यवाद अजुग इस महत्वपूर्ण जानकारी के लिए। पांचवें चरण के लोकसभा सामान्य निर्वाचन प्रक्रिया में उनतीस धौरहरा संसदीय क्षेत्र में आज सुबह सात बजे से मतदान शुरू हो गया। इस क्षेत्र में खीरी जनपद की धौरहरा सीट पर पांच विधानसभा, धौरहरा कस्ता और मोहम्मदी सीतापुर की दो, मोहौली और हरगांव में 1911 पोलिंग बूथों पर आठ लाख उन्यासी हजार तीन सौ छियानबे पुरुष और सात लाख चौवन हजार नौ सौ सोलह महिलाएं और युवा वोटर बढ़ चढ़कर अपने मताधिकार का प्रयोग करते देखे जा रहे हैं। कुल सोलह लाख चौवालीस हजार एक सौ छप्पन मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। इस चुनाव में वर्तमान बीजेपी सांसद रेखा वर्मा, कांग्रेस से जितिन प्रसाद, गठबंधन से अरशद सिद्दीकी और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी से दस्यु मलखान सिंह मिलाकर कुल आठ प्रत्याशी मैदान में अपने भाग्य का फैसला करेंगे। उनतीस धौरहरा में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। खीरी में नौ बजे तक ग्यारह दशमलव शून्य नौ प्रतिशत मतदान हुआ।
एक युवा होने के नाते हमारे देश का सबसे हर एक युवा का और एक, हर एक देशवासी का पहला कर्तव्य होता है कि सबसे पहले मतदान करना, उसके बाद अपने सारे कार्यों को दूसरी प्राथमिकता देना, प्राथमिकता में वोट देना, क्योंकि एक वोट से एक देश का भविष्य बनता है। और इसी को ध्यान में रखते हुए आज मैं अपने कॉलेज से यहाँ पे मतदान करने के लिए अपने ग्राम पंचायत और अपने जन्म स्थल गांव गौरिया में आया हूँ।
और अब बात करते हैं कौशाम्बी की। यूपी के कौशाम्बी में लोकसभा चुनाव को लेकर ग्रामीणों में उत्साह देखने को मिल रहा है। चायल विधानसभा क्षेत्र के परसरा प्राथमिक विद्यालय मतदान केंद्र पर ग्रामीणों की भीड़ अभी से मतदान केंद्र के बाहर लगी हुई है। मतदान शुरू हो गया है और लोग अपनी अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। पैरामिलिट्री फोर्स लोगों की सुरक्षा के लिए तैनात है। लोग सुरक्षित होकर अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं। कौशाम्बी में 9 बजे तक एक दस दशमलव नौ दो प्रतिशत मतदान हुआ।
और अब चलते हैं बांदा। बांदा चित्रकूट लोकसभा संसदीय सीट के लिए सात बजे से मतदान शुरू हो गया। मतदान को लेकर इस बार मतदाताओं में भारी उत्साह देखने को मिल रहा है। मतदान केंद्रों पर सुबह सात बजे से ही मतदाताओं की भीड़ दिखाई दे रही है। बांदा में कुल एक हजार चार सौ चौवन मतदेय स्थल और 843 मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें नवासी क्रिटिकल बूथ हैं। सुरक्षापूर्ण मतदान संपन्न कराने के लिए 1000 सुरक्षा कर्मियों को भी लगाया गया है। क्रिटिकल बूथों पर विशेष सुरक्षा निगरानी रहेगी। शांतिपूर्ण मतदान संपन्न करने के लिए सीपीएमएफ होमगार्ड, सिविल पुलिस के लगभग 10,000 सुरक्षाकर्मी भी तैनात किए गए हैं। इसके अलावा मोबाइल सुरक्षा टीम भी बनाई गई है। बांदा में 9 बजे तक 9.98 प्रतिशत मतदान हुआ। और अब आपको ले चलते हैं सीतापुर। सीतापुर लोकसभा क्षेत्र के लिए आज मतदान अपने निर्धारित समय सात बजे से शुरू हो गया। लोगों में मतदान के प्रति भारी उत्साह देखा जा रहा है। लोग सुबह से ही मतदान केंद्रों पर कतारों में लग गए और अपने वोट डालने के लिए उत्साहित हैं। सीतापुर के महमूदाबाद स्थित राजकीय बालिका इंटर कॉलेज में बने मतदान केंद्र पर पुरुष, महिलाओं और वृद्ध मतदाताओं की लंबी लाइन लगी है। यहाँ प्रशासन ने छाया, पेयजल इत्यादि के पर्याप्त इंतजाम किए हैं। वहीं इसी केंद्र पर पिंक बूथ भी बनाया गया है, जहाँ मतदाताओं के स्वागत के लिए महिला कार्मिकों को ड्यूटी पर लगाया गया है। कस्बे के डिग्री कॉलेज स्थित बूथ पर ईवीएम खराब होने की शिकायत मिल रही है। सीतापुर में 9 बजे तक ग्यारह दशमलव एक एक प्रतिशत मतदान हुआ।
जो बेरोजगार हैं घूम रहे हैं उनको प्राथमिकता दी जाए। जो गरीब किसान हैं उनको प्राथमिकता दी जाए। जिनके अभी मकान बने नहीं बन पाए हैं उनको भी मकान दिया जाए। गरीबों का हित किया जाए विशेष तौर।
धर्म के लिए विख्यात अयोध्या जनपद में मतदान शुरू हो गया है और 9 बजे तक 10 प्रतिशत मतदान हो चुका है। बड़ी संख्या में नवयुवक, वृद्ध और महिलाएँ मतदान के लिए निकल पड़े हैं और साथ ही अयोध्या नगर में साधु संतों ने भी मतदान केंद्रों पर लंबी लंबी लाइनें लगाईं। इस बीच भाजपा सांसद लल्लू सिंह, विधायक वेद प्रकाश गुप्ता और अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के पूर्व अध्यक्ष हनुमानगढ़ी के महंत ज्ञान दास ने भी अपना वोट डाला।
उत्तर प्रदेश में मतदान की जानकारी के बाद अब आइए चलते हैं ओडिशा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज भुवनेश्वर में हैं। राज्य के कई जिलों में चक्रवात की स्थिति का प्रधानमंत्री ने हवाई सर्वेक्षण किया। प्रधानमंत्री बाद में राज्य सरकार के अधिकारियों के साथ राहत और पुनर्वास कार्यों की समीक्षा भी करेंगे। तूफान के बावजूद प्रधानमंत्री ने सरकार के साथ संपर्क साधा। उन्होंने ओडिशा के राज्यपाल और मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से फोन पर बात भी की थी और ओडिशा के लिए केंद्र से हर संभव मदद का आश्वासन भी दिया। इस बीच केंद्र ने निर्देश जारी किया कि ओडिशा सहित चक्रवात प्रभावित राज्यों में बिजली और दूरसंचार सेवाएँ बहाल करने को उच्च प्राथमिकता दी जाए। बिजली और संचार मंत्रालय से राज्य सरकार के साथ समन्वय स्थापित करने का भी निर्देश जारी किया गया। नई दिल्ली में राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन समिति की बैठक में स्थिति की समीक्षा के बाद कैबिनेट सचिव पीके सिन्हा ने निर्देश जारी किए। वहीं ओडिशा में चक्रवाती तूफान फोनी से राज्य के लगभग दस हजार गाँव और बावन शहरी क्षेत्रों में युद्ध स्तर पर राहत और पुनर्वास का कार्य जारी है। इस तूफान से करीब एक करोड़ लोग प्रभावित हुए। हवाई और सड़क यातायात की सुविधा बहाल कर दी गई है। ईस्ट कोस्ट रेलवे ने कल हावड़ा चेन्नई मार्ग परिचालन फिर से शुरू कर दिया। भुवनेश्वर, कटक और कई शहरों में अभी भी बिजली व्यवस्था ठीक नहीं हो पाई है। संचार व्यवस्था पूरी तरह से बहाल नहीं हुई है, जिसे जल्द से जल्द ठीक करने की कोशिश की जा रही है। पीने के पानी की व्यवस्था भी की जा रही है, क्योंकि अभी पीने के पानी की बहुत किल्लत है। सरकार की प्राथमिकता सबसे ज्यादा पीने के पानी को मुहैया कराना है। पानी का टैंकर भी इसके लिए भेजा जा रहा है। सरकार ने तूफान से तबाह हुए 14,835 गाँव और 46 शहरी क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर जीर्णोद्धार का काम शुरू कर दिया है। 321 मोबाइल मेडिकल टीम को पर्याप्त संख्या में डॉक्टरों के साथ तैनात किया गया है। तूफान के बाद प्रभावित इलाकों में राहत और बचाव कार्य जोर शोर से चल रहा है। भारतीय नौसेना के हेलीकॉप्टर के जरिए पुरी के आसपास खाने के पैकेट भी बांटे जा रहे हैं। पीड़ित लोगों को भोजन मुहैया कराने के लिए सामुदायिक रसोइयां भी स्थापित की गई हैं। आजमगढ़ के लालगंज संसदीय क्षेत्र के अतरौलिया विधानसभा में पटेल मार्ग स्थित चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भाजपा प्रत्याशी नीलम सोनकर के प्रति लोगों से मतदान करने की अपील की। अपने संबोधन में योगी आदित्यनाथ ने कहा कि आज हम जब मोदी जी के पाँच वर्षों के कार्यकाल को देखते हैं तो चार बातें महत्वपूर्ण हैं। वैश्विक स्तर पर भारत का सम्मान बढ़ना, आंतरिक और बाहरी सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत करना, भारत के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर के बड़े बड़े प्रोजेक्ट आना और जन कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से गाँव, गरीब, किसान, नौजवान और महिलाओं और समाज के प्रत्येक तबके तक विकास की योजनाओं को बिना भेदभाव के पहुंचाना है। ये काम भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में मोदी ने किया है। उन्होंने सपा बसपा गठबंधन पर तंज कसते हुए कहा कि ये गठबंधन सिर्फ चुनाव तक ही सीमित है। अमरोहा में धनौरा के निकट मलेशिया गाँव में स्थित एक निजी चीनी मिल के बगास प्लांट में भीषण आग लग गई। देखते ही देखते आग ने विकराल रूप धारण कर लिया और मिल का पावर प्लांट भी आग की चपेट में आ गया। मिल प्रबंधन को आनन फानन में मिल संचालन बंद करना पड़ा। सूचना मिलने पर दमकल की तीन गाड़ियाँ मौके पर पहुँच गईं। हालात बेकाबू होते देख निकटवर्ती जिले मुरादाबाद, बिजनौर, संभल और हापुड़ से भी दमकल की गाड़ियाँ मंगाई गईं। सात दमकल गाड़ियों की छह घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद किसी तरह आग पर काबू पाया जा सका। मिल प्रबंधन का कहना है कि आग लगने से मिल में पेराई ठप हो गई है और भारी नुकसान हुआ है। ऐसे में मिल संचालन में थोड़ा वक्त लग सकता है। मिल प्रबंधन ने आग से करोड़ों रुपए के नुकसान की बात कही है। उधर मिल में आग लगने से गन्ना किसानों की मुश्किलें और बढ़ गई हैं। मिल पर गन्ने से भरी गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें लग गई हैं। गजरौला फायर स्टेशन के प्रभारी एफएसओ संजीव कुमार त्यागी ने बताया कि समय रहते आग पर काबू पा लिया गया होता, नहीं तो स्थिति लिया गया नहीं तो स्थिति और भी भयावह हो सकती थी।
है मलेशिया शुगर मिल के नाम से धनौरा में तुरंत अपनी गाड़ी लेकर वहाँ से पहुँचे। तो जो है पाँच छह घंटे मशक्कत के बाद काफी आग थी और बगास में फैल चुकी थी पूरे में और उसके ऊपर जो चैन के माध्यम से ऊपर प्लांट में पहुँच रही थी, जिसे हमने सबसे पहले जाके उसे रोका, उसे वहाँ से बढ़ने दिया और चीनी का गोदाम था उनका, उससे बचा, उसे बचाया, वहाँ से आग को रोका और पाँच छह घंटे की मशक्कत के बाद जो आग पर काबू पाया और बिल्कुल बुझाकर शांत कर दिया गया और एक बड़ा नुकसान होने से जो है बच गया। प्लांट में जो हो सकती थी घटना वो बचाई गई है।
चुनावों में फर्जी मतदान को रोकने के लिए मतदाताओं की उंगली पर एक अमिट स्याही लगाने का प्रावधान है। मतदान के दौरान उंगली पर लगाई जाने वाली स्याही इस बात का प्रतीक होती है कि व्यक्ति ने अपना वोट किया है कि नहीं।
जो Council of Scientific Industrial Research है सीएसआईआर और जो कि भारतवर्ष का एक अग्रणीय शोध एवं प्रौद्योगिकी संस्थान है।
इस बीच कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके मन में ये सवाल उठता है कि इस नीली स्याही का प्रयोग कब शुरू हुआ।
सन बयालीस में सी एस आर का सृजन हुआ, गठन हुआ और सन सैंतालीस में जब हमें आज़ादी प्राप्त हुई, उसके बाद जब बात हुई कि किस प्रकार से हम डेमोक्रेसी को आगे ले जाएँ और किस प्रकार से इलेक्शन को हम ये सुनिश्चित करें कि जो एक बार वोट दे दे दोबारा वोट ना दे पाए, इसके ऊपर शोध किया और एक इंक बनाई जिसको इंडेलिबल इंक बोलते हैं, जो कि छुटाई न जा सके।
तो आइए हम आपको बताते हैं कि वर्ष उन्नीस सौ बासठ के चुनाव से इस स्याही का इस्तेमाल किया जा रहा है। इस स्याही को लोग चुनावी स्याही या इंडेलिबल इंक के नाम से भी जानते हैं। चुनावी स्याही को बनाने के लिए सिल्वर नाइट्रेट केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि सिर्फ 60 सेकंड में ही सूख जाता है। इस स्याही का प्रयोग भारत के अलावा कई अन्य देश भी करते हैं।
और आपको ये भी अवगत कराना चाहेंगे, न केवल भारतवर्ष में बल्कि अन्य विश्व में कई इस प्रकार की डेमोक्रेसीज हैं, जैसे टर्की है, श्रीलंका है और इस प्रकार से कई अन्य देश हैं जो हमारी इंक को अब इस्तेमाल कर रहे हैं।
अंत में प्रमुख समाचार एक बार फिर। पांचवें चरण के लिए चौदह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में डाले जा रहे हैं वोट,दो करोड़ पचास लाख पैंसठ हजार मतदाता करेंगे एक सौ बयासी प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला। नौ बजे तक प्रदेश में नौ दशमलव सात छह प्रतिशत हुआ मतदान। पांचवें चरण में देश की कई हाई प्रोफाइल सीटें हैं शामिल। लखनऊ में राजनाथ सिंह, अमेठी में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी तो रायबरेली में यूपी अध्यक्ष सोनिया गांधी आजमा रहे हैं अपना भाग्य। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ओडिशा में कर रहे हैं तूफान प्रभावित क्षेत्रों का दौरा। प्रधानमंत्री ने प्रभावित क्षेत्रों का किया हवाई सर्वेक्षण, साथ ही राज्य के अधिकारियों के साथ करेंगे बैठक। और अमरोहा में एक निजी चीनी मिल की बगास प्लांट में लगी भीषण आग। आधा दर्जन से अधिक दमकल की गाड़ियों ने छह घंटे से अधिक की मशक्कत के बाद आग पर पाया काबू। करोड़ों की संपत्ति स्वाहा। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन अब समाप्त होता है। नमस्कार।